नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं your new direction. आज की सबसे पहली और महत्वपूर्ण अपडेट है दरोगा भर्ती को लेकर, यानी पुलिस विभाग में भर्ती को लेकर। इलाहाबाद हाई कोर्ट में पुलिस भर्ती मामले को लेकर 20 अक्टूबर को यहां पर सुनवाई फिर से होनी है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार कोर्टों को आदेश दिया गया है कि जनहित याचिका कायम कर प्रदेश में पुलिस व सशस्त्र बलों की जो भर्ती है, जो उसमें देरी हो रही है, उस पर सुनवाई हो, कानून व्यवस्था अच्छे से चले, इसलिए भर्तियां आती रहें। और इसी को लेकर अपर महाधिवक्ता मनीष गोयल ने कोर्ट को इस याचिका की जानकारी दे दी। कोर्ट ने सरकार को निर्देश दिया है कि 19 अक्टूबर तक अपना जो जवाब है वो कोर्ट में दाखिल करें, क्योंकि जो अगली सुनवाई है वो बुधवार को इस पर करवाई जाएगी। इसकी बाद जो अगली सूचना है वो दरोगा भर्ती को लेकर एक PIL दाखिल की गई थी, जो कि Age Relaxation को लेकर थी, यानी कि उम्र सीमा में छूट को लेकर, और उसकी भी सुनवाई यहाँ पर कल होने वाली है 20 अक्टूबर को ही, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि उम्र सीमा में छूट को लेकर काफ़ी अभ्यर्थी परेशान थे। याचियों को छूट मिली थी, लेकिन और लोग उस पर भी यहाँ पर फाइनल और अहम सुनवाई होगी। उसकी जो भी जानकारी होगी देर शाम आपको दी जाएगी। आज की अगली सूचना है 7,800 पदों पर बम्पर भर्ती होने जा रही है। जी हाँ, क्योंकि 11 राष्ट्रीयकृत बैंकों के लिए 27 अक्टूबर तक किए जा सकते हैं आवेदन, और इसमें प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के आधार पर चयन किया जाएगा, जिसके लिए जो विज्ञापन है वो जारी हो चुका है। बैंकों की भर्ती परीक्षाओं की तैयारी में जुटे प्रतियोगी छात्रों के लिए जो इंतज़ार है वो यहाँ पर ख़त्म हो गया है, क्योंकि IBPS की ओर से 11 राष्ट्रीय बैंकों के लिए क्लर्क ग्रेड के पदों के लिए 7,800 से अधिक पदों पर ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं, जो कि 27 अक्टूबर तक इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। इसमें से कुछ बैंक हैं जो बताए गए हैं, इन बैंकों में भर्ती है, जैसे कि bank of Baroda, Canara bank, Indian Overseas, UCO bank, Union, ऐसी सारी ये बैंकें हैं, इन्हीं में ये भर्तियां निकाली गई हैं। बताया गया है कि प्रारंभिक परीक्षा दिसंबर में संभावित है और मुख्य परीक्षा जनवरी में। जो प्रारंभिक परीक्षा है वो वस्तुनिष्ठ होगी, 100 नंबर के सवाल होंगे, 100 अंक इसके लिए दिए जाएंगे। इनमें से अंग्रेजी भाषा के 30, गणित, अभिरुचि एवं तार्किक परीक्षा के 35-35 प्रश्न होंगे। इन सवालों को हल करने के लिए कुल आपको 60 मिनट का समय भी दिया जाएगा। जो भी छात्र बैंक में नौकरी के लिए तैयारियां कर रहे हैं वो सभी इस पर आवेदन कर सकते हैं। अगली सूचना निकल कर आ रही है UPTET 2021 को लेकर, जहां पर DElEd अभ्यर्थियों का PNP पर प्रदर्शन जारी है, क्योंकि परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय पर जो प्रदर्शन हो रहा है वो इसलिए क्योंकि अभी तक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 में आवेदन का मौका दिया जाना था डीएलएड अभ्यर्थियों को, जिन्होंने इंटर के बाद डीएलएड किया, लेकिन इस सरकार ने इस पर अभी तक कोई रुख स्पष्ट नहीं किया है, इससे संबंधित कोई आदेश नहीं जारी किया है, छात्रों को आवेदन करने के लिए स्वीकृति अभी तक प्रदान नहीं की है। ये छात्र हाई कोर्ट से जीत कर आए हैं और उन्हें वहाँ से आदेश दिया गया है कि इन्हें शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल किया जाए, लेकिन पीएनपी ने अभी कोई भी ऐसा आदेश जारी नहीं किया है, जिसलिए छात्र लगातार पीएनपी पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। अगली सूचना है aided junior शिक्षक भर्ती को लेकर। हाल ही में 17 अक्टूबर को इसकी परीक्षा हुई और परीक्षा में पेपर लीक का मामला काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चर्चा में रहा। इसी के चलते आरोपी जो विद्यालय था उसके प्रधानाचार्य और 2 शिक्षकों को निलंबित किया गया है और साथ में डीआईओएस की रिपोर्ट, कॉलेज प्रबंधन के आरोपियों पर कार्रवाई करने का भी कार्य किया गया है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने इस पर रिपोर्ट भी मांगी है और एसटीएफ पर भी, इस पर जो एसटीएफ है उस पर भी जांच कर रही है। फिलहाल पीएनपी सचिव ने साफ तौर पर कह दिया है कि पेपर लीक नहीं हो सका था, विद्यालय के अंदर ही था और इस पर कोई भी कैंसलेशन नहीं होगा। अब इस पर आने वाली जो ऑफिशियल उत्तर कुंजी है वो जारी होगी, उसके बाद इसका परिणाम जारी किया जाएगा। तो ये कुछ शिक्षा जगत की महत्वपूर्ण खबरें थीं, उम्मीद है पसंद आई होंगी। ऐसी ही खबरों के लिए चैनल के साथ जुड़ें।